गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हमारा साइंस का नेक्स्ट टॉपिक है जर्मिनेशन। पेज नंबर सेवन पे है ये आपका टॉपिक जर्मिनेशन। लास्ट हमने क्या किया था? स्ट्रक्चर ऑफ सीड। तो देखिए बेटे, जर्मिनेशन होता क्या है? अंकुरण, यानी जो आपने बीज लगा दिया वो कैसे फूट रहा है, कैसे वो एक बेबी प्लांट बनेगा, तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम? अंकुरण यानी विकास। तो देखिए, the process by which a seed produces a baby plant और सीडलिंग is called germination. जो प्रक्रिया है किसकी? सीड प्रोड्यूस, जिससे क्या होता है, बीज से क्या बनता है, एक नया पौधा, बेबी प्लांट यानी छोटा पौधा बनता है, is called germination. उसे क्या कहते हैं? जर्मिनेशन कहते हैं। The following picture pictures illustrate different stages of germination. ये जो आपको पिक्चर्स दे रखी है ये आपको क्या करेगी, जर्मिनेशन की यानी अंकुरण की जो विकास हो रहा है उसकी स्टेजेस दिखाएंगी। तो देखिए क्या है, फर्स्ट ये आपको यहाँ पे एक सीड दिखाया गया है, बीज है। Seed gets water from soil and air and heat from the atmosphere. जो बीज हो रहा है, बीज लगा दिया, वो क्या कर रहा है, हमारे वातावरण से हवा ले रहा है, ठीक है, पानी ले रहा है, सूरज की रोशनी ले रहा है। और उसके बाद क्या है, देखिए यहाँ पर छोटा सा फूट गया, यानी वो आपको मैंने उस दिन बताया था अपरिपक्व अवस्था, भ्रूण वाली अवस्था, यानी ये पूरा नहीं बना है, अभी थोड़ा सा फूट गया है। देखिए सेकंड स्टेज पर आइए, baby plant. After some time, कुछ समय के बाद the seed coat breaks and a baby plant emerges. जो सीड कोट था फर्स्ट पिक्चर में, जो ये सीड कोट था, सीड कोट मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ क्या है, सीड कोट है वो क्या होता है, फू-, फूट जाता है और उसमें से क्या होता है, एक छोटा बेबी प्लांट निकल आता है, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे फूट गया, बीज फूट गया, बेबी प्लांट हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए क्या है, third stage, the baby plant first develops a root and the shoot. क्या कर रही है, जो बेबी प्लांट है उसने रूट, रूट क्या होती है, जड़, जड़ को निकाला है और शूट शाखाएं, जिसे आप टहनियाँ भी बोलती है। बेबी प्लांट से फिर क्या हुआ, सबसे पहले आपने सीड लगाया, सीड क्या हुआ, उसने एटमॉस्फेयर से जो भी उसके असेंशियल चीज़ें हैं, ज़रूरी चीज़ें चाहिए उसे, सन, हीट, वाटर, वो उसने ली और क्या हुआ, वो एक भ्रूण अवस्था में, ठीक है, अपरिपक्व अवस्था में फूट गया। सेकंड स्टेज पे वो छोटा सा पौधा बन गया। थर्ड स्टेज में जड़ के साथ साथ उसमें क्या हुआ, बहुत सारी टहनियाँ यानी शाखाएं निकल गई। देखिए आगे, आगे the shoot develops into stem and leaves. अब देखिए जो शूट है, टहनियाँ है, वो किस चीज़ में परिवर्तित हो रही है आगे? स्टेम, तने में और पत्ते में। अब देखिए इसकी नेक्स्ट स्टेज देखिए, अब यहाँ पर पत्ते भी आ गए और ये तना भी बन गया। आगे with the growth in size baby plant develops leaves and cotyledons shrink the and disappear. अब देखिए जैसे जैसे ये पौधा बड़ा होता है, मैंने आपको कॉटिलिडन प्रीवियस लेक्चर में भी समझाया था, वो क्या होता है, ख़त्म हो जाता है, छुप जाता है, मतलब वो नहीं दिखता है। अब अब क्या आते हैं आपको दिखते हैं इसमें पत्ते दिखते हैं और आपको क्या दिखती है इसमें, स्टेम दिखता है। इस तरह से ये इसकी डिफरेंट स्टेजेस है। आपको कितनी स्टेजेस दिखाई गई है? फाइव स्टेजेस दिखाई गई है। In the early stages of germination the seed gets food from cotyledon. After the food stored the cotyledon is used up. The seedling develops leaves which start to prepare their food. आपको पहले बताया गया है जर्मिनेशन से पहले की जो स्टेजेस है, जो बीज होता है वो फूड कहाँ से लेता है, भोजन कहाँ से लेता है? कॉटिलिडन से। After the food stored in the cotyledons they used up. जो भोजन होता है फिर वो उसे यूज़ करते हैं। The seedling develops leaves we start prepare their food. जो सीडलिंग का प्रोसेस है, जो बेबी प्लांट बन जाता है वो सीडलिंग प्रोसेस है, वो क्या होती है, डेवलप्स लीव्स, फिर उसमें पत्तों का विकास हो जाता है। Which start prepare which start to prepare their food. जो पत्ते होते हैं उसके बाद वो अपना भोजन स्वयं बनाना शुरू कर देते हैं। Soil plays a very important role in development in development of a plant. जो मिट्टी है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है किसमें, एक पौधे के विकास में। The seedling absorb water and nutrients from the soil with the help of roots and develops into a plant. जो बेबी प्लांट होता है वो क्या करता है, सभी पोषक तत्व न्यूट्रिएंट्स, जो पौधों के लिए पोषक तत्व है वो उसे क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं और फिर एक किसमें, प्लांट में वो बदल जाते हैं। ठीक है, it also gets air through pores in the soil. वो क्या कहते हैं, वो हवा भी लेते हैं कहाँ से, मिट्टी से। आगे देखिए सीड डिस्पर्सल, ये तो स्टेजेस थी जर्मिनेशन की, आगे सीड डिस्पर्सल। मैं आपको एक एक पॉइंट पूरा रीड करके नहीं समझाऊंगी, लेकिन मैं आपको वैसे समझा देती हूँ कि डिस्पर्सल क्या होता है। सबसे पहले तो डिस्पर्सल का मीनिंग पता होना चाहिए। डिस्पर्सल का मीनिंग होता है बिखराव, फैला देना। तो देखिए सीड डिस्पर्सल यानी बीजों का बिखराव, ये कितने टाइप्स का होता है बेटे? देखिए फोर टाइप्स का। सबसे पहले seed dispersal by animals, Second is dispersal by wind, dispersal by water and dispersal by explosion. मैं आपको अब इनके वैसे मीनिंग समझा देती हूँ कि इनकी कैसे इनको डिफाइन करना आपको। देखिए अब बेटे बीज है जो, ठीक है, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर, एक जगह से दूसरी जगह पर बिखर जाते हैं। और जो डिस्पर्सल है वो एक प्लांट के सही विकास के लिए, डिस्पर्सल प्रोसेस है ना, वो एक पौधे के विकास के लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि if all the seeds fall near the mother plant and start germination there, they would not get enough light, water, space to grow. ये देखिए इसमें क्या समझाया गया है कि अगर सभी बीज क्या होंगे, अपने मदर प्लांट के पास होंगे, ठीक है, तो उनके जर्मिनेशन में, उनके अंकुरण में, विकास में क्या आएगी, दिक्कत आएगी, क्योंकि उन्हें ना तो प्रॉपर लाइट मिल पाएगी, ना वाटर मिल पाएगा और ना उन्हें स्पेस मिल पाएगा, पूरी जगह नहीं मिल पाएगी उन्हें विकास के लिए। अब जो देखिए सबसे पहला आपका पॉइंट है डिस्पर्सल बाय एनिमल। अब मैं आपको मोटा सा एग्जांपल देती हूँ इसका। एनिमल्स होते हैं, ठीक है, उन्होंने क्या करा, मान लीजिए मंकीज आते हैं, अब आपके किचन में मैंगोज़ रखे हुए हैं, वो उठा के ले गए, ठीक है, मैंगो को खाएँगे, क्या करेंगे, इधर उधर गिरा देंगे उसकी, जिसे आप क्या कहते हो गुठली, कहीं भी गिरा दोगे। तो ये क्या हुआ, डिस्पर्सल बाय एनिमल्स। ऐसे ही आपको यहाँ पे दिया गया है animals eat some fruits and throw away the seed. Animals क्या होते हैं, कुछ फ्रूट खाते हैं और उनके बीजों को इधर उधर फेंक देते हैं। Which grow into new plant, जो नए पौधे में बदल जाते हैं। Many seeds can not be digested by animals and birds. बहुत सारे बीज क्या होते हैं, जानवरों के द्वारा डाइजेस्ट, पचाए नहीं जाते हैं, and remain undigested in their stomach, और जो बाकी है कि उनके पेट में ही रह जाता है। These seeds are disperse to far areas through their droppings. और ये फिर क्या होते हैं बेटे, ड्रॉपिंग्स क्या होती है, आप जिसे बोलते हो, आप बोलते हो बीट कर दी, बीट नहीं होता है वो बीट होता है, गोबर, लीद, ये क्या होता है, ये भी एक प्रोसेस है डिस्पर्सल बाय एनिमल्स का, क्योंकि आपको बताया कि वो कुछ सीड्स को तो क्या कर लेते हैं, डाइजेस्ट कर लेते हैं, लेकिन कुछ को वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते जो अनडाइजेस्टेड होते हैं, फिर वो ड्रॉपिंग्स के थ्रू क्या होते हैं, इधर उधर बिखर जाते हैं। अब देखिए सेकंड क्या है? सीड डिस्पर्सल बाय विंड, हवा से कैसे फैलते हैं बीज। अब देखिए आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दिया गया है इसका। ये क्या है? कॉटन सीड। क्या है ये? Cotton seed. Cotton क्या होती है? रुई। अब हवा आई बेटे, देखिए ये कॉटन लगी हुई है, हवा आई, इधर उधर उड़ के चली जाएगी, तो क्या हो गया? ये भी क्या हो गया? सीड डिस्पर्सल बाय विंड। कि क्या हो गए? बीज क्या है, हवा के थ्रू भी उड़कर इधर उधर जा सकते हैं। तो आज ही आपको मैं केवल दो ही डिस्पर्सल के पॉइंट आपको क्लियर करूंगी। नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। आप इनको वर्ड मीनिंग को जो आज मैंने आपको अंडरलाइन करवाए हैं, लिखवाए हैं, इन्हें अच्छे से रीड कीजिएगा और दोबारा से ये जितना भी आज आपको रीड करवाया गया है इसे रीड कीजिएगा। Thank you students.